हेलो एप्रिवन वेलकम करती हूँ प्रीतो की इजी रेस्पीस में तो आज मैं फिर से बनाने वाली हूँ एकदम होटल जैसे हेल्दी पनीर की सबजी सौरी चीली पनीर तो आज है जो है सक्षम का बड़े अभी चार दिन पहले था लड़ू का बड़े और आज है सक्षम का आज मैं जाधा बनाने वाली नहीं हूँ क्योंकि नीचे चीकन बन रहा है जो चीकन नहीं खाएगा उसके लिए मैं यहां पर पनीर की बहुत ही स्वाधिस्ट सब्जी बना रहे हूं तो और यहां पर हमने तीन से चार प्याज ले लिया है और दो से तीन हमने बड़े बड काया है क्या तो बस यहां पर मैं जल्दी तयारी मतलब कर ले रही हूं और यह फटा फट से आपका यह 15 मिनट में बनके तयार हो जाता है बस कटिंग चौपिंग करने की देरी होती है तो यहां पर हमने एक कैप्सिकम को चौकोर में काट लिया है अब क्या करेंगे यहां प दाल दिया है और उसके बाद इसको अच्छे से मेक्सिकल लेंगे प्याज समाटर को पनीर में बनाने के लिए बॉयर कर रहे हो तो इसमें कुछ खड़े मसाले डाल दीजिए इससे टेस्ट बहुत ही बढ़ी आता है यहां पर हमने चार से पांच हरी मिर्च दो से चार हमने लॉंग डाल दिया है एक बड़ी लाची दो छोटी लाची अब क्या करेंगे इसको हम ढग देंगे बस इसको थोड़ा सा मुझे मतलब पका लेना है तो इससे क्या होती फटा फट से ग्रेवी बनके तयार हो जाती है और बहुत ही साधिष्टी चिली पनीर की सबजी बनके तयार होगा तो यहां पर एक किलो के करीब यह पनीर है तो पांच से छे लोगों के लिए मैं बना रही हूँ तो ग्रेवी को मतलब जटपट में बनाना है तो इस तरह से आप जरू ट्राई करें और बहुत अच्छा भी लगता है लगता है कि जैसे हमने बाहर से ही मंगाया हो तो बस यहां पर क्या करेंगे पनीर को डायमंड से में इस तरह से कट कर लेंगे जैसा भी आप से देना चाहे थोड़ा सा लुक अच्छा लगता है बस और कुछ नहीं तो बस यहां पर देखिए हमने डायमंड के से में इस तरह से सारे पनीर को हम काट लेंगे और तो ब बेखिये हमारा यह प्याज टमाटर अच्छे से गल चुका है और अब गैस के फ्लेम को आफ कर देंगे और इसको हम ठंडा कर लेंगे तो जब यह थंडा हो जाए तो इसको हम ग्राइड कर लेंगे तो होटल वाले भीया अब इसी तरह से मतलब सौरी होटल वाले ऐसे ही करके इसको मतलब प्यूरी बनाके और वस फटा-फट से फ्राई करके दे देते हैं और क्रीमी टैक्षर लाने के लिए यहां पर हमने थोड़ा सा पनीर डाल दिया है ग्रेवी में इससे क्या होगा ना जो आप अलग से क्रीम डालते हों क्रीम डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी आप बस दो चार क्यूब पनीर को जो है ग्रेट कर लीजिए यानि कि मतलब पी हमने जो एक बटर क्यूब डाल दिया है एक जीरा दो से तीन हमने यहां पर तेज़ पत्ता डाल दिया है एक चमच हमने यह पर हल्दी और एग चमच हमने रेड चिली पावडर अधाल दिया है तो इस तरह से जो creamy texture आता है बहुत अच्छा लगता है आपको अलग से cream डालने की जरूरत नहीं पड़ती है तो जब तक ग्रेवी पकेगी यहाँ पर हमने दो चमच तेल लिया है सरसो का मेरे मतलब मुझे कोई comment किया था कि मतलब सरसो के तेल में दाल मखनी नहीं बनती है तो कम करकेगी हमने में कडंलियो काम करणा में थोड़ा से सौन्च हो जाए। थोड़ा से मतलब nutadesub होजाए उसके बाद फिर यहाँ पर हमने पनीर को थोड़ा से फ्राइब कर दहुंगी पनीर करने से स्वाध से बहुत बढ़िया आता है और अच्छे से हो मतलब हो जाता और अच्छा भी लगता है तो इससे थोड़ा टेस्ट अलगाता है तो यहां पर हमने एक चमश हल्दी पाउडर एक चमश रेट चिली पाउडर डाल दिया है और थूड़ा से हमने आदा चमश गरम मसाला और बस इसको मेडियम टू हाई फ्लेम पे करके पनीर को फ्राइ कर जया है कशूरी मेथी और यहां पे स्वाद करशार नमक डाल दोंगी और ग्रैथी को बन जाएगी क्योंकि पनीर तो अपमें आपमें ही पका होता है उसको ज्यादा पकाने की जरूरत नहीं होती है तो बस इसको ओपन करके तीन से चार मुनट तक पका लेंगे तो एक दम होटल जैसे बनी थी क्रीमी ट्रेक्शन में जरूर आप एक बाद ट्राइ करना आपको बहुत अच्छा लगेगा यहाँ पर अब मैं डाल दूँगी हरी धनिया धेशारा तो जब भी में बड़े होती है या फिर ज्यादा लोग खाने वाले होते है तो मैं पनीर की सब्जी जो होता है इसी तरह उसे बनाती हूं और सबको बहुत पसंद आता है और आप भी जरूर बनाना आपको भी बहु है हमने कद्दू करके डाल दिया है साथ मैं हरी धनिया डाल दिया है तो बस फाइनल लूक हमारे ये चिली पनीर बन के तयार आप लोग को उमीद करते हूं कि आपको ये पनीर जरूर पसंद आई होगी पसंद आई होगी तो एक लाइक करना पेश को फॉलो करना अच्छ ल